नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग हिंदी वर्णमाला, ध्वनियाँ एवं उच्चारण से संबंधित जितने भी परीक्षा में आए हुए महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने से पहले अगर आप लोगों ने इससे संबंधित क्लास जो है पहले पढ़ चुका है, अगर उसको आपने क्लास नहीं देखा है तो एक बार उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि क्लास देखने के बाद आपके जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, आपको जानकारी हो जाएगी। उसके बाद अगर अभ्यास करते हैं तो आपको जो है समझ में भी आएगी, अभ्यास करने में भी मज़ा आएगा और जो भी आप सॉल्व करेंगे तो वो आपके दिमाग में ज़्यादा समय के लिए टिकेगा भी। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपने क्लास नहीं देखा है तो एक बार क्लास ज़रूर देख लीजिए। चलते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत तीनों स आते हैं और ह आता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं? तो ऐसे वर्णों को बोलते हैं अघोष। जिनमें केवल श्वास का प्रयोग किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? अघोष। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, य र ल व व्यंजनों को कहते हैं, तो इसको बोलते हैं अंतस्थ व्यंजन। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपने अगर अभी क्लास नहीं देखा तो क्लास एक बार जरूर देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको पता हो जाएगा, वहाँ पे अंतस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन, पार्श्विक व्यंजन, लुंठित व्यंजन जितने भर हैं और जितने टाइप के स्वर हैं सबकी चर्चा उसमें की गई है। आप उसको देखेंगे तो यहाँ पे सॉल्व करते करते जल्दी जल्दी आपको, क्योंकि यहाँ पे हम लोग का सिर्फ उद्देश्य है PRACTICE करना, तो उसको आंसर बताते हुए चलेंगे क्योंकि कॉन्सेप्ट वहाँ पे हम लोग देख ही चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि कौन सी है? तो हमने बताया था प वर्ग का जितना होता है वह ओष्ठ ध्वनि ध्वनि के अंतर्गत आ, आता है, तो यहाँ पे प वर्ग का कौन सा है? फ, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष का मतलब जब भी पूछे तो आपको बताना है सघोष। सघोष वर्ण कौन कौन से होते हैं? प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा। जैसे क वर्ग का तीसरा कौन सा होगा? क वर्ग में तीसरा होगा क ख ग, फिर चौथा घ और अंग, इस जो है सघोष के अंतर्गत आएंगे। प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा और सभी स्वर, सभी स्वर जो है सघोष के अंतर्गत ही आते हैं। तो इसका इसमें देखना है ऑप्शन तो ख दूसरा है तो यह होगा नहीं, च पहला है यह भी नहीं होगा, म इसका सही उत्तर हो जाएगा म। म जो है आखिरी है, पांचवा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। छ भी दूसरा है तो होगा नहीं, तो इनमें से सघोष वर्ण कौन सा है? सी। अब आपको याद रखना है कि प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण जो है वह सघोष होता है और पहला और दूसरा जो होता है वह होता है अघोष।
और सभी स्वर किसमें आते हैं? सघोष में। नेक्स्ट प्रश्न है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उसे क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में अ आता है उसे बोलते हैं अकारांत। अ आता है तो अकारांत। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ नहीं है? तो हमने अभी आपको बताया कि प वर्ग जो होता है वह ओष्ठ में आता है, तो प प वर्ग में कौन सा आएगा? प, फ, ब, भ, म। तो यहाँ पे प, फ, ब, भ, म ये जो है ओष्ठ है, तो ये ओष्ठ है। और यहाँ पूछा है नहीं है, तो कौन सा नहीं है? डी, ऑप्शन डी, त, त जो है ओष्ठ नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? तो नासिक व्यंजन कौन सा होता है? जो किसी वर्ग का आखिरी जो वर्ण होता है वह नासिक्य व्यंजन के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे अंतिम कौन सा है? ईय। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, भाषा की सबसे छो, सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण को, यानी अक्षर को बोलते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, ए आई का उच्चारण स्थान क्या है? तो ए आई का जो है उच्चारण स्थान क्या होता है? कंठ तालव्य। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगर अभी आप लोगों ने, आप लोगों से पहले मैं बोल चुका हूँ क्लास नहीं देखा है तो क्लास देख लीजिए। क्लास में मैंने याद करने का तरीका भी बताया है कि कैसे आप उसको याद कर सकते हैं। इतने ज़्यादा हैं, अब एक एक वर्ड का तो याद नहीं कर सकते हैं, तो उसको याद करने का मैंने वहाँ पे तरीका बताया है। आप उसको एक बार देख लेंगे तो इसको ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी। बस एक बार दो बार देख लेंगे वीडियो, आपको फिर याद करने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला शब्द समूह को, वर्ण समूह को, शब्द गणना को, व्यवस्थित वर्ण समूह। तो वर्ण समूह को कहते हैं, लेकिन व्यवस्थित वर्ण समूह को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कंठ, कंठ ध्वनियां कौन सी हैं? तो जो क वर्ग होता है वह कंठ, कंठ के अंतर्गत आता है। तो क वर्ग में यहाँ पे कौन है? क ख ग घ अंग। तो यहाँ पे क ख है ऑप्शन में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में द्वितीय व्यंजन है? द्वितीय व्यंजन क्या होता है कि जब एक रिपीट, जैसे यहाँ पे देखिए ल, आधा ल आया है और फिर पूरा ल आया है, तो इसको द्वितीय व्यंजन बोलते हैं। तो यह सिर्फ इस ऑप्शन सी में है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। इसी प्रकार दिल्ली, दिल्ली से ही बन जाता है, जैसे ले लें बिल्ली, इसमें भी क्या है, द्वितीय व्यंजन है। या कलकत्ता, यहाँ पे देखिए ये द्वितीय व्यंजन आया हुआ है। ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। तो हम लोगों ने देखा था कि क वर्ग जो होता है कंठ होता है, उसके बाद कंठ के बाद क्या आता है? तालव्य। तालव्य किसमें आता है? च वर्ग में। तालव्य मूर्धन्य, मूर्धन्य ट वर्ग, जो ट वर्ग होता है वह मूर्धन्य व्यंजन होते हैं। तो इसमें से ट वर्ग में कौन से सब वर्ण हैं? ड और ढ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी ट वर्ग का ट, ठ, ड, ढ, ठीक है, और अड़, ये जो है मूर्धन्य व्यंजन के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? तो अल्प प्राण वर्ण कौन से होते हैं? पहला, किसी भी वर्ण का पहला, तीसरा और पांचवा जो वर्ण होता है वह अल्पप्राण के अंतर्गत आता है। इसके अलावा जो अंतस्थ व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत कौन सा वर्ण आता है? य, र, ल और व। तो किसी वर्ण का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण तथा य, र, ल, व जो है अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे ग कौन सा है? तीसरा, चौथा, तो यह होगा नहीं। ज, झ पहला तो है लेकिन दूसरा तो ये भी नहीं होगा। ड, ढ, ट, ठ, ड तीसरा है और ये चौथा है तो ये भी नहीं होगा। प, फ पहला दूसरा तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पे ऑप्शन गलत है, ऑप्शन सारे गलत हैं। अब यहाँ पे आप याद कर लीजिए कि पहला, तीसरा और पांचवा जो होता है वर्ण वही आता है अल्पप्राण के अंतर्गत, और जो अंतस्थ व्यंजन होते हैं यानी य, र, ल वही जो है अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन चारों ऑप्शन गलत दे दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, छ निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आता है? तो छ जो होता है यह क्या है? संयुक्त व्यंजन है, और यह जो है किसके किसके मिलने से बनता है? छ का जो है किसके किसके संयोग से बनता है? तो छ जो है वह क और इसको बोलते हैं मूर्धन्य स, तो क और मूर्धन्य स के संयोग से मिलकर छ बनता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, संयुक्त व्यंजन। नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किसके वो किस वर्ण के बाद आता है? तो अभी हम लोगों ने देखा कि क से मिलने के बाद बनता है, तो ये जो है तो शब्दकोश में क के बाद आएगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगर मान लीजिए आपको लिखना है, जैसे दो शब्द हैं कि कब एक है, एक छतरी है, और एक दे दिया आपको राम। तो आप ये मत सोचिएगा कि वर्णमाला में छत्री हम नीचे लिखते हैं तो हिंदी जो शब्दकोश होगा, डिक्शनरी होगा, उसमें कब आएगा फिर राम, मतलब कब आए फिर राम आए फिर छत्री आए, तो यह गलत हो जाएगा, क्योंकि छ जो होता है क से बना हुआ है, पहला इसका जो लेटर है क्या है, क है, तो पहले कब आएगा फिर छत्री आएगा फिर राम आएगा। तो वही पूछा है कि हिंदी शब्दकोश में जो छत्री होता है उसका क्रम किस वर्ण के बाद आता है, तो क के बाद। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ज और ई। यहाँ पे याद रखना है ज यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन जो है हलंत वाला ज चुनेंगे हम लोग, क्योंकि पहला जो होता है वह बिना जो है स्वर की जो वर्ण होता है, और इसमें ज में ज का, जैसे ज को जो हम तोड़ के लिखेंगे इस ज को, तो इसका मतलब होता है ज प्लस अ। जैसे यहाँ ईया का मतलब क्या आता है, ईया प्लस अ, तो ये पहले वाले में अ नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ ज होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। इस चीज को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? तो जो स्वर है उनको अग्र और पश्च स्वर के हिसाब से तीन में बांटा गया है, अग्र, पश्च और मध्य। अग्र स्वर में आपका आता है ई, छोटी ई, बड़ी ई दोनों, ह्रस्व और दीर्घ ई, और ए, ऐ। और पश्च स्वर के मध्य स्वर के अंतर्गत सिर्फ एक आता है अ छोटा, और पश्च में आ और ह्रस्व और दीर्घ उ और ओ, औ, ये जो है पश्च स्वर के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे पश्च स्वर पूछा हुआ है, तो आ जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा आ, ऑप्शन ए। और ए मध्य स्वर के अंतर्गत है और ई और ए अग्र स्वर के अंतर्गत है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? तो अघोष वर्ण के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा, प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा वर्ण जो होता है वह अघोष वर्ण के अंतर्गत आता है। इसके अलावा आपका जो तीनों स होते हैं, ताल, इसको बोलते हैं तालव्य स, इसको बोलते हैं दंत्य स, ये भी याद रखने रखिएगा, दंत्य स इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं तालव्य स और इसको बोलते हैं मूर्धन्य स।
तो ये तीनों जो हैं अघोष के अंतर्गत आते हैं। तो पहला और दूसरा, तो यहाँ पे जो है यहाँ पे ऑप्शन स दिया हुआ है दंत स, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप कैसे बनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, खड़ी पाई को हटाकर। इसका मतलब समझिए, जैसे है उ उज्ज्वल, उज्ज्वल में हम ये देखिए संयुक्त व्यंजन हमने हमने बनाया है, ज को ज में जोड़ा है, तो यहाँ पे ज क्या था ऐसे होता है, और इसके जो खड़ी पाई है उसको हटाकर ही संयुक्त व्यंजन बनाया गया है। तो यही प्रश्न पूछा है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, खड़ी पाई को हटाकर। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा दंत के अंतर्गत कौन आता है, जो त वर्ग होता है, त वर्ग के जो है वर्ण दंत के अंतर्गत आता है, त, थ, द, ध, न। ठीक है, तो यहाँ पे त यह दंत है, न भी दंत है, द भी दंत है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ट जो है यह मूर्धन्य के अंतर्गत आता है, ट वर्ग मूर्धन्य के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से ओ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो ओ का उच्चारण स्थान होता है कंठोष्ठ, कंठोष्ठ, कंठ और ओष्ठ, कंठोष्ठ, चाहे ऐसे लिख दीजिए चाहे इससे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? तो जो स्वर के बाद आने वाली नासक ध्वनियां होती हैं, नासिक की ध्वनियां होती हैं, उनको अनुस्वार कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। हिंदी की स ध्वनि है, यहाँ पे अभी हमने बताया है कि ये तीन स हैं, यह जो होता है दंत स होता है, यह तालव्य स होता है और यह मूर्धन्य स होता है। तो यहाँ पे इस वाले स की बात किया हुआ है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है? ओष्ठ नहीं है पूछा हुआ है, तो प वर्ग के अंतर्गत जो आएगा वह ओष्ठ होगा। उसके अलावा जो है कुछ जो स्वर होते हैं वह भी ओष्ठ के अंतर्गत आते हैं, जो है दोनों उ होते हैं, उ और उ, ये दोनों ओष्ठ के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ प वर्ग में ब भी आता है तो यह ओष्ठ है, म भी ओष्ठ है, उ भी ओष्ठ है और आ जो है ओष्ठ नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। आ किसके अंतर्गत आता है? कंठ के अंतर्गत आता है। अगर जो है आप लोग एक बार क्लास को जरूर देख लीजिए, तो वहां पे देखने के बाद आपको ये सब याद नहीं करने की जरूरत पड़ेगी, आप जो है याद आपको अपने आप हो जाएगा।
नेक्स्ट है, अल्पप्राण ध्वनियों का समूह कौन सा है? तो अल्पप्राण अभी हम लोग पीछे चर्चा कर चुके हैं कि अल्पप्राण के अंतर्गत कौन कौन से आता है। पहला, तीसरा और पांचवा। पहला कि, किसी भी वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण और अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत कौन से आते हैं? य, र, ल और व। तो यहाँ पे पहला क पहला है और ख दूसरा है, तो यह ऑप्शन सही नहीं होगा। च पहला है, च के बाद छ, फिर ज तीसरा है, फिर इ, फिर पांचवा है, तो इसका सही उत्तर यही हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पे फिर ये देखिए पहला है तो और ये दूसरा है तो ये भी गलत हो जाएगा। ट ठ ये भी पहला है दूसरा है तो ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि पहला, तीसरा और पांचवा जो वर्ण होता है वह अल्पप्राण के अंतर्गत आता है। इस प्रकार इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है। तो वर्ण शब्द का अर्थ रंग होता है, जाति भी होती है, अक्षर भी होता है। वर्ण का शब्द का अर्थ आकाश नहीं होता है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से अर्धस्वर कहलाता है। तो य को जो है अर्धस्वर कहते हैं, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। महाप्राण ध्वनियां व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित है? तो हम लोग इसके भी चर्चा कर चुके हैं। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा जो वर्ण होता है वह महाप्राण के अंतर्गत आता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई क्या है? तो भाषा की सार्थक इकाई, लघुत्तम इकाई जो होती है उसको ध्वनि बोलते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन अल्पप्राण है? तो अल्प अल्पप्राण में कौन सा होता था? एक, तीन और पांच। तो ये दूसरा है तो होगा नहीं, ये भी दूसरा है नहीं होगा, ये पहला है और ये दूसरा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? तो स्पर्श व्यंजन के अंदर क वर्ग से प वर्ग तक, यानी क ख ग घ अंग इसी तरीके से लेके क, क वर्ग पूरा, च वर्ग पूरा, और ट वर्ग पूरा, त वर्ग पूरा और प वर्ग, ये जो 25 टोटल हैं एक क वर्ग के अंतर्गत आते हैं, मतलब स्पर्श के अंतर्गत, स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जो दो हैं ड ढ, ये भी स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे क जो है स्पर्श व्यंजन है, च भी स्पर्श व्यंजन है, ट भी स्पर्श व्यंजन है और स्पर्श व्यंजन नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, यह जो है अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आता है, अंतस्थ व्यंजन।
नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो इसका सही होगा, यहाँ पे इसको पूछना चाहिए था मूल व्यंजनों की संख्या, तो मूल व्यंजनों की संख्या इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। जबकि अगर पूरा व्यंजन अगर पूछे तो फिर तैंतीस मूल व्यंजन है, इसके अलावा दो उत्क्षिप्त व्यंजन हैं, चार संयुक्त व्यंजन हैं। तो इसके बारे में हम लोग फिर से बोल चुके हैं, क्लास में आप देख लेंगे तो वहाँ पे आपको कितने व्यंजन हैं कितने स्वर हैं आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे प्रश्न इसको पूछना चाहिए था कि मूल व्यंजन कितने हैं, तो मूल व्यंजनों की संख्या ऑप्शन सी तैंतीस है। हिंदी शब्द में, शब्दकोश में अंग और वह किस वर्ण के बाद आता है? तो इसको याद रखिएगा, आपको लिखा मिलेगा। अब जब आप वर्णमाला देखेंगे तो अ आ और फिर इ, इ, इस तरीके से जो है करके लास्ट में अंग अह मिलेगा। तो इससे आपको याद रखना कि ओ के बाद, औ के बाद नहीं आता है। वर्ण जो शब्दकोश होता है, शब्दकोश में अंग और अह जो होता है अ के बाद आता है, ठीक है। अगर कोई शब्द दे देता है व्यवस्थित करने के लिए शब्दकोश में, तो याद भी रखिएगा कि अ के बाद ही अंग को रखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, ए के उच्चारण स्थान का नाम बताइए। तो ए का उच्चारण स्थान कौन सा है? जो ए है उसका उच्चारण स्थान है कंठ तालव्य। जो दोनों ए और ए हैं, दोनों का उच्चारण स्थान जो है कंठ तालव्य, ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? अमात्रिक जिसमें मात्रा लगा नहीं हुआ है तो कारखाना में तो मात्रिक है, अमिताभ भी मात्रिक है, कलरव जो है मात्रिक अमात्रिक है, अमात्रिक नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, चहचहाना भी मात्रा लगा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, अयोगवाह कहा जाता है, तो अयोगवाह के अंतर्गत कौन आता है? अंग और अह। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है? विसर्ग। अह क्या है? विसर्ग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है? तो ल जो है पार्श्विक व्यंजन के अंतर्गत आता है, ल को पार्श्विक व्यंजन बोलते हैं, अभी याद रखना है। हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, दंत, ओष्ठ, यहाँ पे पांचों को दे रखा है कि इनमें से कौन सा एक है जो इनमें आता है। तो स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत हमने पहले बताया कि क से प वर्ग के अंतर्गत आता है, क से प वर्ग के पहला चीज, और घोष जो होता है सघोष में कौन, तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण आता है। महाप्राण में कौन सा आता है? महाप्राण में आपका दूसरा और चौथा। तो यहाँ पे याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए, पहले तो जो भी अगर घोष भी होगा, महाप्राण भी होगा, तो वह तो आ, किसी भी वर्ग का चौथा लेटर होगा। यहाँ पे समझ में आ गया। और उसके बाद ओष्ठ, अब ओष्ठ की बात बोला है तो वह प वर्ग का जो है वर्ण होगा। तो प वर्ग में कौन से आते हैं? प, फ, ब, भ और म। अब देखिए प वर्ग का ओष्ठ कौन सा, अब यहाँ पे चौथा कौन है, भ है, तो ये ओष्ठ हो गया। अब इसके बाद हम लोगों ने देखा कि वह चौथा ही होना चाहिए, चौथा कौन सा है, भ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संवृत स्वर के अंतर्गत आता है? तो देखिए संवृत, अर्धसंवृत और विवृत, अर्धविवृत, ये चार भागों में बांटा गया है। संवृत के अंतर्गत आपका आता है दो दीर्घ ई और दीर्घ उ, और यही के जो लघु होते हैं वह अर्ध संवृत के अंतर्गत आता है। और जो आ, ऐ और औ, यानी दीर्घ वाले, दीर्घ आ, दीर्घ अ, दीर्घ ए और दीर्घ जो है कुल मिला के औ बड़े वाले जो हैं वह विवृत के अंतर्गत आते हैं। और अर्ध विवृत के अंतर्गत कौन सा आता है, इसी का छोटा ए और आ, आ का छोटा अ और इसका ओ, ये जो है अर्ध विवृत के। और इसके अलावा जो ए अ आ होता है आगत स्वर इसको बोलते हैं, यह भी जो है अर्ध विवृत के अंतर्गत आता है। अब यहाँ पे पूछा हुआ है संवृत, तो पूर्ण संवृत के अंतर्गत बड़ी ई और बड़ा उ आता है, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, दोन, दोनों दीर्घ आते हैं। अब अगर यहाँ पे ऑप्शन चुनना ही पड़ेगा तो हम लोग ऑप्शन देखिए ई जो है अर्ध संवृत, यहाँ पे संवृत पूछा हुआ है, अब अर्ध या पूर्ण पूछा नहीं हुआ है तो आप जो है ऑप्शन सी को चुन सकते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। लेकिन संवृत के अंतर्गत ध्यान रखना है कि जो दोनों दीर्घ होते हैं, दीर्घ ई और दीर्घ उ होते हैं, वही आते हैं। और ह्रस्व यानी छोटा ई और बड़ा उ जिसको बोलते हैं वह जो है अर्ध संवृत के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित ध्वनियों में से कौन सी दंत्योष्ठ है? तो दंत्योष्ठ जो है वह जो होता है वह दंत्योष्ठ के अंतर्गत आता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो छ संयुक्त व्यंजन होता है, स संयुक्त व्यंजन नहीं है, त्र भी होता है, ज्ञ भी होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? यहाँ पे ध्यान दीजिए, उष्म उष्म संघर्षी नहीं पूछा है, उष्म संघर्षी पूछा होता तो ह हो जाता। उष्म संघर्षी के अंतर्गत जो तीनों कंठ, दंत और तालव्य और मूर्धन स हैं वो तीनों आते हैं और ह आता है, यह उष्म संघर्षी के अंतर्गत आता है। जबकि स्पर्श संघर्षी के अंतर्गत जो है आएगा आपका ज। ठीक है, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान, सकल, सचल, सक्षम शब्दों का सही क्रम कौन सा है? तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए, अब सौ है, सौ के बाद यहाँ पे सौ में क्या जुड़ा है, सौ में अ जुड़ा है, अ के बाद जो है यहाँ पे आया है अयोग्या जो है अंग आया है, तो हमने बोला था कि अ के बाद जो है अंग आता है, तो पहला तो यही होगा। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे अब यहाँ पे देखेंगे क, तो क आया है तो दूसरे नंबर पे सकल हो जाएगा। और हमने सक्षम और यहाँ छत्री और च में चुनना है, तो छत्री जो है वह क के बाद आता है, हम लोग पीछे चर्चा कर चुके हैं, तो सक्षम पहले आएगा और उसके बाद सचल आएगा। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने अभी क्लास वाली वीडियो नहीं देखी है तो फिर से एक बार कर रहा हूँ, क्लास वाली वीडियो आप देख लीजिए और उसके बाद अगर इसको एक बार PRACTICE कर लेंगे तो आपको समझ में भी ज़्यादा आएगा और कर, इसको जो है PRACTICE करने में मज़ा आएगा और आपके जो डाउट होंगे दोनों को अगर उस क्लास को देखने के बाद PRACTICE कर लेंगे तो इस चैप्टर से आपका प्रश्न कभी छूटेगा नहीं। और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर उसके बाद भी अगर दोनों वीडियो देखने के बाद भी अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करें, आपकी जो है समस्या को सॉल्व ज़रूर की जाएगी। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें जिससे जो भी वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।